Hello student, मैं Pooja Parashar एक बार फिर से आप सभी के सामने एक नई वीडियो लेके आई हूँ, जो कि class 6 English book A Pact with the Sun के लेसन 2 की स्टोरी है, the friendly mongoose. It's very beautiful, it's very interesting story. The friendly mongoose taken by a story from the Panchatantra, chapter 2, class 6. आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप सभी को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को पैशनेटर एड टेक को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। इस वीडियो में आप सबको पूरा कंप्लीट चैप्टर मिलेगा, जिसमें detailed explanation of the lesson along with the meaning of difficult words and also question and answer. So आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा देखें और अपना चैप्टर कंप्लीट करें। इसके बाद आपको कुछ भी देखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस क्वेश्चंस में, इस वीडियो में डिफ़िकल्ट वर्ड और क्वेश्चंस भी शामिल हैं। First of all we will see difficult words. First is friendly, it's mean affectionately, मित्रवत। बिलीव, ट्रस्ट यानी विश्वास। कंपेनियन, पार्टनर यानी साथी। ग्रोन, डेवलप मीन्स विकसित होना। शाइनिंग, ब्राइट यानी चमकदार या चमकीला। क्रैडल, वैसीनेट, इट्स मीन्स पालना या झूला जिसमें छोटे बच्चे झूलते हैं। अल्टरनेटली, रेगुलरली यानी लगातार। फ्रैंकली, डायरेक्टली यानी स्पष्ट रूप से। ग्रॉसरी, इडिबल्स यानी खाने का सामान। कस्टमरी, यूजुअल यानी लगातार। स्क्रीम्ड, क्राई आउट चिल्लाया। स्क्रीम, मैसी यानी लिपटा हुआ। रैगी, रैग, एंगर गुस्से में। रियलाइज्ड, एक्चुअलाइज स्पष्ट रूप से। सोविंग, बीपिंग यानी रोना। अनअवेयर, इग्नोरेंट यानी नादान। हेस्टली यानी फास्ट, बहुत तेज़ी से। Starts our video of the explanation and reading fully in this video. This is the story of Friendly Mongoose, यानी कि एक मित्र नेवला।
Introduction of the Friendly Mongoose. This story talks about the human tendency to jump to conclusions hurriedly and how this tendency disrupts and causes disturbance in this system. This moral is depicted through a farmer wife. Friendly mongoose यह स्टोरी हमें मनुष्य की टेंडेंसी यानी उसकी प्रतिक्रिया के बारे में बताती है कि वो किस तरह से बहुत तेज़ी से अपने निर्णय ले लेता है और यही उसके निर्णय लेने की शक्ति, बिना सोचे समझे लेने की शक्ति उसकी लाइफ को, उसके जीवन को डिस्टर्ब करती है। और यहाँ इस स्टोरी में यह मोरल एक किसान की वाइफ के रूप में दिया गया है। Moral in this story give in this picture clearly, think hard and do not do anything in haste. It's means आप सोचें परंतु और कोई भी कार्य जल्दीबाजी में ना कहें, यानी कि सारा काम सोच विचार के करना चाहिए। Panchatantra, the Brahmani and the Mongoose. Now we will start our video from the chapters line, and I want to say something that आपको बुक में जो भी रीडिंग है वो आपको ब्लैक एंड वाइट मिलती है, परंतु मैंने उसकी रीडिंग को लाइन वाइज लाइन कलरफुल और बहुत ही अच्छी तरीके से इस वीडियो में प्रेजेंटेड किया है, जिससे आपको उस चैप्टर को समझने में प्रॉब्लम नहीं होगी। और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरी इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि लास्ट में आपको क्वेश्चन आंसर भी इसमें मिलेंगे।
Once a farmer and his wife lived in a village with their small son. एक गांव में एक किसान अपनी पत्नी के साथ और अपने छोटे बच्चे के साथ रहता था। They loved him very much. वे उसे बहुत प्यार करते थे। We must have a pet, the farmer said to his wife one day. एक दिन किसान ने अपनी पत्नी से कहा कि हमारे पास एक पालतू जानवर होना चाहिए। When our son grows up he will need a companion. जब हमारा बेटा बड़ा हो जाएगा तो उसे एक साथी की आवश्यकता होगी। This pet will be our son's companion. यह हमारे बेटे का साथी बनेगा। His wife liked the idea. उसकी पत्नी को यह विचार बहुत पसंद आया।
This is a picture of farmer and his wife. One evening, the farmer brought him with him a tiny mongoose. It's a baby mongoose, said his wife, but will soon be fully grown. He will be a friend to our son. एक दिन शाम को किसान अपने साथ एक छोटा सा नेवला लेके आया। उसे देखकर उसकी पत्नी ने कहा, यह तो एक बहुत बच्चा सा नेवला है, परंतु ये बहुत जल्दी बड़ा हो जाएगा और हमारे बेटे का फ्रेंड बनेगा, हमारे बेटे का मित्र बनेगा।
Farmer with a tiny mongoose. Both the baby and the mongoose grew. बच्चा और नेवला दोनों बड़े होने लगे। In five or six months the mongoose had grown to its full size, a lovely animal with two shining black eyes and a bushy tail. पाँच और छः महीने के भीतर ही जो नेवला था उसने अपना पूरा साइज़ ले लिया, वो बड़ा हो गया, जो कि एक प्यारा सा एनिमल जिसकी दो काली आंखें और एक रोएदार पूंछ थी। The farmer son was still a baby in the cradle, sleeping and cry alternately. लेकिन जो फार्मर का बेटा था वो अभी भी एक बच्चा था और पालने में पड़ा कभी सोता और कभी रोता रहता था। This is a picture of mongoose, farmer, his wife and his sons in the cradle. One day the farmer's wife wanted to go to the market. एक दिन किसान की पत्नी मार्केट जाना चाहती थी। She fed up the baby and rocked him to sleep in his little cradle. उसने अपने बच्चे को दूध पिलाया और उसे उसके छोटे पालने में लिटा दिया। Picking up the basket she said to her husband, अपनी बास्केट उसने उठाई और अपने पति से कहा, I am off the bazaar, मैं बाजार जा रही हूँ। The baby is sleeping, बच्चा सो रहा है। Keep an eye on him, और उस पर नज़र रखना। Frankly I don't like to leave the child alone with the mongoose. स्पष्ट रूप से मैं तुमसे कहती हूँ कि मुझे नहीं पसंद कि मेरा बच्चा मंगूस के साथ अकेला रहे। देखिए इन दिस पिक्चर आपको दिखाई दे रहा है फार्मर की पत्नी बाजार जा रही है, बच्चा उसका लेटा हुआ है और मंगूस गेट पर है। अब देखते हैं हम आगे क्या होता है। You not not to be worry afraid said the farmer. किसान ने कहा तुम्हें चिंता की कोई आवश्यकता नहीं है। The mongoose is a friendly animal. जो नेवला है वो एक मित्रवत एनिमल है। It's as sweet as our baby and they are the best of friends you know. और यह इतना ही प्यारा है जितना हमारा बच्चा, और वे दोनों बहुत अच्छे मित्र भी हैं और तुम इस बात को जानती हो। This is the picture of mongoose. So sweet, black shining eyes and a bushy tail. The farmer wife went away and the farmer, having nothing to do in the house, decided to go out and take a look at his fields not far away. किसान की पत्नी चली गई और किसान के पास घर में करने के लिए कुछ भी नहीं था, तो उसने निश्चय किया कि वो अपने पास में जो खेत थे वहाँ जाकर उनको एक बार देखे आए। He ran into some friends on the way back and did not return for quite some time. लौटते समय उसे उसके कुछ फ्रेंड मिल गए, मित्र मिल गए और वो टाइम से घर पर वापस नहीं आ पाया। ये देखिए इन दिस पिक्चर Baby is sleeping in cradle. Mongoose is here, I am here, and the farmer is gone to his field. The farmer wife finished her shopping and came back home with a basket full of groceries. किसान की पत्नी अपनी खरीदारी ख़त्म कर कर अपने साथ हाथ में ग्रॉसरी यानी इडिबल्स लेके आई। She saw the mongoose sitting outside as if waiting for her. उसने देखा कि घर के बाहर बैठा हुआ मोंगोज उसकी प्रतीक्षा कर रहा है। On seeing her he ran to welcome her as was customary. और उसे देखकर नेवला उसका स्वागत करने के लिए उसके पास आया, जैसे वो हमेशा करता था। The farmer's wife took one look at the mongoose and screamed, blood. किसान की पत्नी ने एक बार उस मोंगोज को देखा और चिल्लाई, खून। The face and paw of the mongoose were streamed with blood. Mongoose का फेस और उसके पंजे खून में लिपटे हुए थे, सने हुए थे। उसे इतना गुस्सा आया, उसने देखा ब्लड, ये मोंगोज के पैर पे इतना सारा खून, ये क्या है? वो एकदम बहुत ज़्यादा सोच में पड़ गई। ये देखिए। You wicked animal, you have killed my baby, she screamed hysterically. गंदे पशु, तुमने मेरे बेबी को मार डाला, उसने बहुत कठोर रूप से कहा। She was blind with rage and with all her strength brought down the heavy basket full of grocery on the blood streamed mongoose and ran inside to the child's cradle. उससे वो अंधी हो गई थी और उसे बहुत गुस्सा आ रहा था और उसने क्या, उसने अपनी पूरी ताकत से जो उसके पास इडिबल्स की यानी खाने के सामान की जो बास्केट थी उस खून से सने हुए मोंगोज के ऊपर दे मारी और अपने बच्चे के पालने की तरफ भागी। देखिए पिक्चर में किस तरह से किसान की पत्नी ने मोंगोज को मारा। The baby was fast asleep, but on the floor lay a black snake torn and bleeding. Baby जो बच्चा था वो गहरी नींद में सो रहा था, लेकिन फ्लोर यानी उसके पास, पालने के पास एक काला न, काला रंग का सांप खून से लथपथ और फटा हुआ था। In a flash she realised what had happened. तभी उसने सोचा कि वास्तव में क्या हुआ होगा। She ran out looking for the mongoose. वो मोंगोज को देखने के लिए वापस भाग। Look this picture, how a mongoose and a snake were fighting. Oh, you saved my child. Oh, तुमने मेरे बच्चे को बचाया। You killed the snake. तुमने सांप को मार डाला। What have I done? मैंने क्या किया? She cried, touching the mongoose who lay dead and still, unaware of her sowing. वह नेवले को टच कर रही थी और रो रही थी, परंतु मंगोस बिल्कुल शांत था और उसके रोने से बिल्कुल भी अनजान था। The farmer's wife who had acted hastily and rashly stared long at the dead mongoose. परंतु किसान की पत्नी जिसने यह बिना सोचे समझे जल्दबाजी में यह निर्णय लिया और वो अभी भी मंगोस के पास बैठी हुई रो रही थी। Then she heard the baby crying. तभी उसने बच्चे की रोने की आवाज़ सुनी। Wiping her tears she went in to feed him. उसके रोने की आवाज़ सुनकर अपने आंसू पोंछकर वह उसको दूध पिलाने के लिए चल दी। ये देखिए mongoose and snake. Now in this video I give question and answer also because you have so much problems to take on out questions answer and search more and more. So in this video you have to write question answer in your fair notebook. First question is, why did the farmer bring a baby mongoose into the house? किसान अपने घर में छोटे मंगोस को क्यों लेकर आया? The farmer brought a baby mongoose into the house to give a company, companion to his baby. Farmer जो अपने बच्चे को एक साथी, एक मित्र देने के लिए छोटे मंगोस को अपने साथ लेके आया। Question number 2, why didn't the farmer's wife want to leave the baby alone with the mongoose? किसान की पत्नी क्यों नहीं चाहती थी कि उसका बच्चा मंगूस के साथ अकेला रहे? She did not want to leave the baby alone with the mongoose because after all it was an animal. किसान की पत्नी नहीं चाहती थी कि उसका बच्चा मंगूस के साथ, नेवले के साथ अकेला रहे, क्योंकि वो एक जानवर था। What was the farmer's comment on his wife fears? Farmer ने अपनी पत्नी के डर पर क्या कमेंट किया? Answer, his comment was that the mongoose was a lovely animal. It was as sweet as their own baby. उसने कहा कि यह एक बहुत अच्छा जानवर है और यह इतना ही प्यारा है जैसे कि उनका खुद का एक बच्चा। Fourth question is, why did the farmer's wife strike the mongoose with her basket? किसान की पत्नी ने मंगोस को अपनी बास्केट से क्यों मार दिया? The farmer's wife strike the mongoose with her baskets because she thought that he had killed her baby. Farmer की पत्नी ने किसान नेवले को इसलिए मार दिया क्योंकि उसने सोचा था कि नेवले ने उसके बच्चे को मार डाला। Question number 5, did she repent her hasty action? How does she show her repentance?
क्या किसान की पत्नी को अपने इस जल्दबाजी के निर्णय पर अफसोस हुआ और उसने अपने इस अफसोस को किस तरह से प्रदर्शित किया? Answer, yes, she repented. जी, उसे अफसोस हुआ। She showed her repentance by crying and saying what she had done and staring continuously at the dead animal. और उसने अपना ये अफसोस रोते हुए, चिल्लाते हुए और कहते हुए कि मैंने ये ऐसा क्यों कर दिया, और उस मरे हुए पशु को पुचकारते हुए दिखाया। So once again thank you all of you. इस इंडिपेंडेंस डे पर आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ और मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप मेरी वीडियो देखिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। Thank you once again, have a nice day, bye bye.